षष्ठी, जिसे कि कहीं कहीं lalahichhath के नाम से भी जाना जाता है, इस दिन को बलराम जयंती के रूप में भी मनाया जाता है। भगवान श्री कृष्ण के बले भगवान श्री कृष्ण के बड़े भाई जिसे हलधर कहा जाता है, उनका जन्म दिवस के रूप में भी ये दिन मनाया जाता है। इस दिन सभी माताएं अपनी संतान की उन्नति, दीर्घ आयु के लिए व्रत करती हैं। लेकिन व्रत में कुछ विशेष सावधानियां भी हमें रखना होता है, वरना हमारा व्रत खंडित माना जाता है। हमें क्या खाना चाहिए, किस तरह से भोग लगाना चाहिए माता छठी को। और कहते हैं बचपन में जो हम जन्म के छठे दिन जो माता षष्ठी की पूजा करते हैं, उन्हीं की कृपा हमें ये हल षष्ठी व्रत करने से प्राप्त होता है और हमारी संतान उन्नति करती है, उसका उत्तम स्वास्थ्य रहता है। लेकिन बहुत सारी बहनों का ये प्रश्न आता है कि क्या हमारी कन्या संतान है तो उसके निमित्त हम व्रत कर सकते हैं कि सिर्फ पुत्र संतान के लिए ही हमें इस व्रत को करना चाहिए। पहली बार इस व्रत को हम उठा सकते हैं कि नहीं, बहुत सारी बातें इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल, मैं हूं मनीषा। दोस्तों, हल षष्ठी का व्रत जिसे lalahichhath के नाम से जानते हैं, भादो मास की कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि पर मनाया जाता है। और इस बार वर्ष 2024 में ये व्रत हमें कब करना है, पहले हम ये जान लेते हैं। तो देखिए, भादो मास की कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि हमको मिल रही है 24 अगस्त दिन शनिवार को। तो आप ये व्रत शुरू करें और पहली बार भी आप इस व्रत को उठा सकते हैं। दूसरी अहम बात, कन्या संतान हो या पुत्र संतान हो, संतान हमारी सभी हमको प्रिय होती हैं, हर माँ को, तो इसलिए आप दोनों संतानों के लिए इस व्रत को करें। दूसरी अहम बात कि यदि पहली बार आप व्रत कर रहे हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखें, जैसे कि हमारा मायका और ससुराल दोनों मिलाकर संपूर्ण माना जाता है। दोनों स्थानों का सुख और दुख हमारे लिए बहुत मायने रखता है। इसीलिए जब हम कोई व्रत उपवास पहली बार करते हैं, चाहे हम सुहाग से संबंधित व्रत हो, चाहे पुत्र संतान के लिए हम व्रत कर रहे हो, मायका और ससुराल दोनों के स्थानों की चीज़ों का इस्तेमाल करना बहुत आवश्यक होता है। तो यदि आप पहली बार व्रत कर रहे हैं तो अपने मायके से पूजा की सामग्री, कुछ भोग, मिष्ठान, बच्चों के कपड़े आदि आप मंगा सकते हैं। यदि इतनी व्यवस्था नहीं है तो आप ऑनलाइन पेमेंट करवा के उस पैसे से कुछ चीज़ें आप खरीद कर पहली बार आप शुरू कर सकते हैं। इस व्रत में कुछ एक सावधानियां जरूर रखनी चाहिए, वरना आपका व्रत खंडित माना जाता है। वो क्या-क्या चीजें हैं वो भी हम जल्दी-जल्दी समझ लेते हैं। देखिए दोस्तों, 10 मिनट की वीडियो में बहुत ज्यादा कुछ नहीं बता सकते हैं।
आपको इस व्रत में चाहे आप अपने लिए इस्तेमाल कर रहे हो चाहे पूजा के लिए, भैंस के दूध का ही इस्तेमाल करना है, भैंस के दूध से बने घी का इस्तेमाल करना है और भैंस के दूध का बना दही भी इस्तेमाल करना है, ठीक है। तो इसलिए आप इन बातों का ध्यान रखें। गाय के दूध का इस्तेमाल हमें नहीं करना है और दूध हमेशा कच्चा ही इस्तेमाल करें। आप चाहें तो एक दिन लेकर फ्रिज में रख सकते हैं, वो भी चलेगा, लेकिन पका हुआ दूध पूजा पाठ में कभी भी नहीं इस्तेमाल करते हैं, है ना। तो आप भैंस के दूध का बंदोबस्त आराम से मिल जाएगा, तो आप वो कर लीजिए। और जो हम पूजा में भोग लगाते हैं तो बहुत सारे लोगों के यहाँ छह प्रकार के अनाज चढ़ाए जाते हैं, जिसमें कि बाजरे का और जो ऐसे जौ होता है, चना है, मटर है, चावल है, इस तरह से सात प्रकार के अलग-अलग अनाज लेकर उन्हें भूना जाता है और फिर उसको हम मिट्टी के बर्तन में रखकर उसे चढ़ाते हैं। किसी किसी के यहाँ महुए के पत्ते में रखकर चढ़ाया जाता है। तो अपनी अपनी मान्यता के अनुसार जैसे भी आपके परिवार में पूजा अर्चना की जाती हो उसी तरीके से आप करें। और किसी किसी के यहाँ सिर्फ दही, महुआ और लाल रंग का चावल, इसमें एक विशेष प्रकार का चावल इस्तेमाल किया जाता है, तो वो चावल का अक्षत चढ़ाया जाता है, तो वो सिर्फ चढ़ाया जाता है। तो आप अपने परिवार में पूछ लें, जैसे हमारे मायके की हम बात करें तो हमारे मायके में सिर्फ महुआ और वो जो सफ़ेद चावल होता है, हमारे यहाँ तीना का चावल बोलते हैं, यहाँ पे हमारे प्रयागराज में फसई का चावल बोलते हैं, कहीं-कहीं लाल चावल बोलते हैं, तो वो चावल का अक्षत और उसी चावल को भोजन में भी खाया जाता है। कहते हैं कि वो जो एक करेमुआ का साग होता है वो और वो फसई का चावल और दही और घी, बस इतने ही चीज़ों को सेवन करने की बात कही गई है व्रत में। और कितनी बार खाना है, कई बहनों ने ये भी पूछा था दीदी आप बताइएगा कितनी बार खाना है। तो देखिए सुबह से जब तक हम पूजा अर्चना नहीं कर लेते हैं तब तक हमारे लोगों के यहाँ कुछ भी नहीं खाते हैं, हम लोग पानी भी नहीं पीते हैं। और जब पूजा हो जाती है, पूजा के बाद सबसे पहले महुआ खाया जाता है। महुआ एक फल होता है, तो वो खाते हैं, उसके बाद फिर जल पीते हैं, फिर उसके बाद वही चावल, दही और वो साग बना के खा लेते हैं। साग में सिर्फ नमक डाला जाता है, मिर्ची आदि बिल्कुल कोई भी चीज़ का इस्तेमाल नहीं करते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं केले का फल, चुहारा ये सब खाते हैं, तो देखिए हम लोगों के यहाँ नहीं खाते हैं। कहते हैं कि हल से जोता बोया चीज़ बिल्कुल भी नहीं खाया जाता है, तो हम लोग बिल्कुल भी नहीं खाते हैं। गाँव में किसान लोग भी इस दिन अपने खेतों को जोतते भी नहीं है। इस दिन हल की पूजा की जाती है, क्योंकि हल षष्ठी के नाम से इस व्रत को जाना जाता है। तो इस दिन किसान भाई अपने खेतों में काम भी नहीं करते हैं और ना ही माताएं बहनें जहाँ पर घास उगी होती है जोता बोया में चलती भी नहीं है, यानी कि उस स्थान का भी त्याग करती हैं, है ना। तो बहुत सारी छोटी-छोटी बातें हमें ध्यान में रखना पड़ता है दोस्तों, तब हमारा कोई एक व्रत उपास त्याग सफल होता है। तो आप कम चीजें खाएं और कितनी बार खाने का ये सवाल रह ही गया था, तो एक बार आप खाएं। जब पूजा अर्चना कर लें उसके बाद उसी महुओं के बहुत सारे लोग दूध में बॉयल करके चाय के रूप में पीते हैं। चाय नहीं पी जाती लेकिन महुए के दूध में बॉयल करके पीते हैं। लेकिन दोस्तों हमने तो कई बार जैसे पिया था तो हमारे सर में बहुत दर्द होता है, तो इसलिए अब हम उसको नहीं पीते हैं, वरना सारा दिन हम लेटे ही रहते हैं, कोई काम नहीं कर पाते क्योंकि सर बहुत भारी हो जाता है। तो हमारे घर में सबने बताया कि इसमें नशा होता है, इस वजह से ऐसा होता है, तो फिर हमने वो छोड़ दिया। महुए का हम वो बॉयल करके नहीं पीते हैं, बहुत भारी होता है। तो सिर्फ पानी दो चार टुकड़े महुए के खा के पानी पी लेते हैं। और बहुत सारे लोग तो पकौड़ी बनाते हैं क्योंकि इसमें सिंघाड़े का आटा इस्तेमाल किया जाता है, भैंस का घी रहता है, तो वो महुओं को भिगो के उसमें सिंघाड़े का वो पाउडर डाल के और उसके बाद उसे फ्राई करके खाते भी हैं। तो इतना हम अकेले के लिए हम लोग बना नहीं पाते हैं, सिर्फ वही चावल पकाते हैं, उसी को पूरा घर प्रसाद के रूप में भी लेता है और उस दिन वही बनता ही है, ठीक है। तो आप पानी फल सिंघाड़ा उसे भी खा सकते हैं क्योंकि वो भी बिना जोते बोए में होता है। लाल वाला चावल भी पानी में ही होता है और जो ये महुआ होता है वो भी बिना जोते बोए अपने आराम से हो जाता है। तो इस तरह से हल षष्ठी के दिन इन छोटी-छोटी बातों का आपको ध्यान रखना है। अब पूजा में आपको कुश घास की पूजा की जाती है, कहते हैं नदी सरोवर के किनारे इस पूजा को किया जाता है और सभी स्त्रियां मिलकर इस पूजा को करती हैं। तो आप अपने घर में अपनी देवरानी जेठानी उनके साथ कर सकते हैं, कोई नहीं है तो आप दीपक जलाकर आराम से पूजा कर सकती हैं। पूजा की वीडियो मेरे चैनल पर है तो वो भी आप देख सकते हो। और एक अपने हाथ से सरोवर बनाते हैं, यानी कि एक परात में जल भर के उसमें कुछ घास लगा देते हैं और उसमें कुछ दूध डाल के वो एक प्रकार का सरोवर तैयार किया जाता है और उसमें कुछ मौसमी फल और यही सात प्रकार के अनाज, महुआ, दही आदि सब चीज़ों को माता षष्ठी को चढ़ाया जाता है। श्रृंगार की चीज़ें चढ़ाई जाती हैं, अगियारी की जाती है। अगियारी में महुआ और देसी घी और अग्नि में अगियारी की जाती है और उसके बाद फिर कथा सुना जाता है। कथा में एक ग्वालन की कथा बहुत चर्चित है कि एक ग्वालन थी जो कि अपने बच्चे को पालन पोषण करती थी, यानी अपने परिवार का भरण पोषण दूध दही बेच कर किया करती थी और वो प्रेग्नेंट थी और प्रेग्नेंट अवस्था में भी वो दूध दही बेचना चाह रही थी और उसे प्रसव पीड़ा शुरू हो चुका था। तो उसने सोचा मैं नहीं बेचूंगी तो ये दूध दही खराब हो जाएगा और हम जाकर इसे बेच आते हैं। वो अपने सिर पर रखकर दूध दही वो बेचने के लिए गई, लेकिन उसे प्रसव पीड़ा यानी कि उसको बच्चा होने को आया और वो प्रसव होने के बाद अपने बच्चे को एक कुछ घास के पेड़ में दबाकर और अपने दही को बेचने चली गई। और उसके बाद वहाँ पर उसने देखा कि वो हल षष्ठी का दिन था और सभी माताओं ने वो गाय का दूध लेने से मना कर दिया। तो उसने झूठ बोल दिया कि हमने दही बनाया है, ये भैंस के दूध का है, आज हमने गाय का दूध नहीं लाया, जो कि उसका हर दिन गाय का दूध रहता था। झूठ बोलकर उसने वो बेचा और वापस आकर जब वो अपने बच्चे को देखना चाहिए, मतलब सोची कि अब इसे घर लेकर जाएं, तो उसका बच्चा मरा हुआ निकला और वहीं पर वो रोने पीटने लगी। उसे एहसास हुआ कि हमने झूठ बोला और षष्ठी माता ने ये उनका प्रकोप है। तो वो वापस अपने बच्चे सहित उस गांव में गई और अपने झूठ को प्रायश्चित किया। तो सभी माताओं ने मिलकर उसके बच्चे के लिए माता षष्ठी से प्रार्थना की और माफ़ी मांगा। तो माता की कृपा से उसका बच्चा जीवित हो गया और फिर वापस आकर अगले वर्ष उसने भी इस व्रत को किया। तो इस तरह से कहानी के माध्यम से भी पता चलता है कि हमें भैंस का दूध ही इस्तेमाल करना है। तो आप हल षष्ठी व्रत की तैयारी करें और भादो मास की कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि पर ये व्रत करें, जो कि 24 अगस्त दिन शनिवार को किया जाएगा। आने वाले समय में हम और भी वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी जानकारी आपको थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें। आने वाले वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक आप अपना, अपने परिवार का ख्याल रखें। जय माता दी।